Hello programmers, welcome to my channel Tarun sir. So guys, आज इस वीडियो में मैं आप लोगों को एक function बनाना सिखाऊंगा C plus plus में, जो कि एक एरे को एज ए पैरामीटर लेगा, साथ में एरे में नंबर ऑफ एलिमेंट्स को एज ए पैरामीटर लेगा और रिटर्न करेगा एरे में से मैक्सिमम वैल्यू को। सो गाइज, आइए पहले इसका लॉजिक देख लेते हैं। सपोज that ये हमारे पास में एक एरे है, इसमें से हमें मैक्सिमम फाइंड आउट करना है। Fine. So what we do is, सबसे पहले जो फर्स्ट एलिमेंट है हमारा, जीरोथ इंडेक्स वाला एलिमेंट है, उसको हम एक मैक्स वेरिएबल में असाइन कर देंगे, ठीक है। सो मैक्स will be 10। इसके बाद हम लोग क्या करेंगे, जो एरे का नेक्स्ट एलिमेंट है, एक हम आई पॉइंटर ले लेंगे, आई वेरिएबल ले लेंगे, जिसको हम स्टार्ट करेंगे 1 से, और एरे का जो ये एलिमेंट है आई इंडेक्स वाला, इसका कंपैरिजन हम किससे करेंगे, मैक्स से करेंगे। जैसे आई बराबर 1 पे ए आर आर आई जो है उसकी वैल्यू क्या है हमारे पास में, 20 है। आई बराबर 1 पर इसकी वैल्यू हमारे पास 20 है। सो ये अब कंपेयर करेंगे हम किससे, मैक्स से, कि ये मैक्स से बड़ा है क्या। अगर ये मैक्स से बड़ा है तो मैक्स को हम अपडेट कर देंगे, तो max will be 20। Next step में आई कहाँ चला जाएगा, 2 पे। सो आई बराबर 2 पे हम ए आर आर टू को, ए आर आर आई को मतलब ए आर आर टू को, that is 30, इसको हम कंपेयर करेंगे किससे, मैक्स से। अब ये मैक्स से बड़ा है तो मैक्स अपडेट हो जाएगा, max will be 30। Next time I को फिर हम आगे बढ़ाएंगे, आई आ जाएगा हमारा 3 पे, तो A R R I denote कर रहा है किसको, 5 को। सो आई बराबर 3 होने पर हमारे ए आर आर आई की वैल्यू क्या है, 5। ये बड़ा है क्या मैक्स से, नहीं है। सो मैक्स में क्या रहेगा हमारा, 30 ही रहेगा। नेक्स्ट फिर क्या हो जाएगा हमारे पास, आई बराबर 4। सो आई बराबर 4 पे ए आर आर आई की वैल्यू क्या है हमारे पास, 16। क्या ये बड़ी है मैक्स से, नहीं है। So max will not be updated, max will be 30 still. Then I बराबर 5, सो आई बराबर 5 पर ए आर आर आई है हमारे पास 8। क्या ये बड़ा है मैक्स से, नहीं है। So max won't be updated, max will contain 30 still. Then I will become 6, here is I. So A R R I, I बराबर 6 पर ए आर आर आई की वैल्यू हमारे पास 9। क्या ये बड़ा है मैक्स से, नहीं है। So again max will be 30। तो फाइनल जो हमारे पास मैक्स की वैल्यू है उसको हम प्रिंट करवा देंगे। सो कोड कैसे लिखेंगे, अभी इसको हम रन भी करवा लेंगे, बट उससे पहले हम देख लेते हैं। व्हाट आई डू इज, एक मैं इंटीजर आई ले लेता हूँ ठीक है, एक हम इंटीजर मैक्स ले लेते हैं जिसमें हम स्टोर कर देते हैं किसको, ए आर आर ज़ीरो को। और ये सारा काम किसमें कर रहे हैं हम, एक function में कर रहे हैं, राइट। सो हमने एक function लिख दिया जो इंटीजर वैल्यू रिटर्न कर रहा है, गेट मैक्स कर दिया इसका नाम। एक इंटीजर एरे को एज ए argument ले रहा है ये, एंड उसके साइज को ले रहा है ये S. Fine. So now what I do here is, यहाँ पे मैंने रख दिया आई बराबर one, I less than S, I plus plus, ठीक है। एंड यहाँ पे हम चेक करते रहेंगे if A R R I बड़ा है किससे, मैक्स से, then max में हम असाइन कर देंगे किसको, ए आर आर आई को। फाइन। और यहाँ रिटर्न कर देंगे किसको हम, मैक्स की वैल्यू को। So it will return maximum from the array. So guys आइए इसको कोड कर लेते हैं डेवलपर c++ में और एग्जीक्यूट करके देख लेते हैं। So I start developer C plus plus here. Now control N से मैंने एक फाइल बनाई, hash include iostream, then using namespace std. Now write main function here. एक एरे बना दिया मैंने जिसमें सपोज 10 एलिमेंट हैं, 10, 5, 12, 13, 14, 11, 21, 22, 14, 7। फाइन गाइस, सो ये टोटल 10 एलिमेंट हो गए हमारे पास में। नाउ मैं एक function कॉल कर दे रहा हूँ, integer m equals to get max. एक तो मैंने एरे को पास कर दिया और मैंने इसका साइज पास कर दिया। अब सपोज अगर हमें एरे के फर्स्ट 5 एलिमेंट्स में से मैक्स निकालना होता तो सिंपली हम A R R comma five pass कर देते एंड सी आउट करा देंगे हम मैक्स की वैल्यू को। Fine guys, now get max को डिफाइन कर देते हैं, int get max integer A R R comma integer size. Now एक मैंने ले लिया मैक्स बराबर A R R zero, then for I equal to one से I less than size I plus plus. यहाँ हमने चेक कर लिया if A R R I अगर बड़ा है मैक्स से, then max बराबर A R R I and loop के बाहर हमने रिटर्न करवा दिया किसे, मैक्स को।
फाइन गाइस, नाउ इसको हम सेव कर देते हैं। सो, मैं एक फोल्डर बना देता हूँ यहाँ पे cpp, इस फोल्डर में हम सेव कर दे रहे हैं get max from array, function से बना रहे हैं तो function भी डाल दिया लास्ट में। नाउ इसको हमने सेव करा एंड इसे हमने कंपाइल एंड रन कर दिया। सो, आई बराबर वन पर एरर दिखा रहा है, बिल्कुल दिखानी भी चाहिए क्योंकि मैंने इंटीजर आई को डिक्लेयर नहीं किया है। Let's compile and run now. So max is 22, perfect guys, 22 E max. Let's see, कुछ वैल्यूज चेंज कर देता हूँ। मैंने 110 डाल दिया यहाँ पे and max is 110। Suppose that मैं फर्स्ट फाइव में से ही मैक्स निकालना चाहता हूँ, so I pass five। So first five जो हैं 10, 5, 12, 13, 14 में मैक्सिमम 14 है हमारे पास। So let's compile and run this. So this is maximum is 14, fine है। एंड सपोज दैट मैंने यहाँ पे 50 कर दिया या 500 कर दिया, तो फर्स्ट फाइव में जो मैक्सिमम है वो हमारे पास है 500। ओके गुड गाइस। सो ये था बच्चों हमारे पास में C plus plus में एक function जो एरे में से मैक्सिमम निकाल के रिटर्न कर दे रहा है। गाइस अगर आपको function का बेसिक कॉन्सेप्ट नहीं पता है तो मेरी इस प्लेलिस्ट में फंक्शंस को शुरू से मैंने सिखाया है, प्लीज़ उन्हें वॉच करें ताकि आप लोगों की बेसिक अंडरस्टैंडिंग भी अच्छी हो। गाइस कोई भी अगर आपको डाउट रह जाता है इस लॉजिक पर तो आप कमेंट करें, मैं आपके डाउट को दूर करूंगा। Thanks for watching this video guys, thanks a lot, have a nice day, have fun and enjoy.